प्रश्न अठारह, माइनस दो और माइनस एक के बीच तीन परिमेय संख्याएं लिखें। तो माइनस दो और क्या है, माइनस एक, तो माइनस दो और माइनस एक के बीच तीन परिमेय संख्याएं लिखना है। तो माइनस दो को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस दो बटा एक लिख सकते हैं माइनस दो को, यानी माइनस दो बराबर हम लिख सकते हैं माइनस दो बटा एक। तो माइनस दो बटा एक में अपने मन से दस ब, दस बटा दस से गुना कर देंगे। क्यों करेंगे, देखिए अंश में भी दस से गुना करेंगे और हर में भी दस से गुना करेंगे, दो ऊपर और नीचे दोनों में दस से गुना करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, दस से दस कट गया, क्या बचा माइनस दो बटा एक। तो माइनस दो बटा एक क्या है, माइनस दो। इसलिए जितना से अंश में गुना करेंगे उतना ही से हर में भी गुना करना होगा। तो यहाँ पे अपने मन से देखिए दस, आप चाहें तो दस से भी गुना कर सकते हैं ऊपर नीचे में, या बीस से भी, या तीस से, या चालीस से, या पचास से भी, कोई से भी आप गुना कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, इसका जो भी उत्तर आएगा वो सही ही होगा, बस बना हुआ सही होना चाहिए। तो देखिए हम क्या किए हैं, दस से हम गुना कर लिए हैं अंश को भी और हर को भी। तो आप यहाँ पे बीस, सौ, पचास कुछ से भी गुना कर सकते हैं, बस दोनों में गुना करना है, अंश और हर दोनों में। तो कितना आ जाएगा, दस गुना दो बीस, यानी माइनस बीस बटा दस गुना एक दस। तो इसका मतलब हुआ कि माइनस दो किसके बराबर हो गया, माइनस बीस बटा दस के बराबर, कॉमा देंगे। अब है माइनस एक, तो माइनस एक को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस एक बटा एक। माइनस एक को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस एक बटा एक बराबर माइनस एक बटा एक गुना, अब इसमें देखिए दस से गुना किए हैं ऊपर और नीचे, तो इसमें भी दस से गुना करेंगे, अंश में भी और हर में भी। तो कितना आ जाएगा, दस गुना माइनस एक माइनस दस, दस गुना एक दस। तो अब यहाँ पे तो माइनस दो और माइनस एक के बीच में देखिए पता नहीं चल रहा था कि कौन सा संख्या है इसके बीच में, अगर होगा भी तो दशमलव में होगा, ठीक है। लेकिन अगर हम दस से गुना कर दिए अंश और हर को, तो अब देखिए साफ पता चल रहा है, यहाँ पे हर तो बराबर है दस दस, लेकिन अंश में यहाँ माइनस बीस है, यहाँ माइनस दस है। तो देखिए माइनस दस और माइनस बीस के बीच में कौन कौन है, माइनस उन्नीस है, माइनस अठारह, माइनस सत्रह, माइनस सोलह, माइनस पंद्रह, माइनस चौदह, माइनस तेरह, माइनस बारह, माइनस ग्यारह तक है। उसके बाद आ जाता है माइनस दस। तो माइनस बीस और माइनस दस के बीच में कौन कौन आ गया, माइनस उन्नीस, माइनस अठारह, माइनस सत्रह, माइनस सोलह, माइनस पंद्रह, ऐसे करते करते माइनस ग्यारह तक है ये दोनों के बीच में, ठीक है। तो हर बराबर है, तो अंश को सिर्फ देखेंगे अब। तो माइनस बीस और माइनस दस के बीच में कौन कौन है, तो माइनस उन्नीस बटा दस, माइनस अठारह बटा दस, माइनस सत्रह बटा दस, माइनस सोलह बटा दस, माइनस पंद्रह बटा दस, माइनस चौदह बटा दस, माइनस तेरह बटा दस, माइनस बारह बटा दस और माइनस ग्यारह बटा दस, इतना है इसके बीच में। तो हम लिख लेंगे, देखिए माइनस बीस छोटा है, माइनस दस बड़ा है, माइनस में है तो माइनस बीस क्या है, छोटा है माइनस दस से, तो इससे बड़ा कौन है, माइनस उन्नीस, और माइनस उन्नीस से बड़ा है माइनस अठारह, उसी तरह माइनस अठारह से बड़ा है माइनस सत्रह। तो हम लिखेंगे अब अतः माइनस दो और माइनस एक के बीच के बीच तीन परिमेय संख्याएं हैं। कौन कौन हो गया, तीन पूछ रहा है बस। तो देखिए सबसे पहला तो हो गया माइनस उन्नीस बटा दस, माइनस बीस से बड़ा कौन है, माइनस उन्नीस, माइनस उन्नीस से बड़ा है माइनस अठारह बटा दस, यानी माइनस उन्नीस से बड़ा कौन है, माइनस अठारह, कॉमा देंगे, फिर माइनस सत्रह, तो तीन ही पूछ रहा है तो हम तीन ही लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि तीन पूछ रहा है बस। तो माइनस दो और माइनस एक के बीच तीन परिमेय संख्याएं हो गया, माइनस उन्नीस बटा दस, माइनस अठारह बटा दस और माइनस सत्रह बटा दस। तो इस तरह माइनस दो और माइनस एक के बीच तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात करेंगे।
प्रश्न उन्नीस, माइनस तीन और माइनस दो के बीच दो परिमेय संख्याएं ज्ञात करें। तो प्रश्न उन्नीस में क्या है, माइनस तीन और माइनस दो के बीच दो परिमेय संख्याएं ज्ञात करना है, माइनस तीन और माइनस दो के बीच। तो माइनस तीन को हम लिख सकते हैं माइनस तीन बटा एक, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बटा में एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो माइनस तीन बराबर हम क्या लिख सकते हैं, माइनस तीन बटा एक, यानी माइनस तीन को हम माइनस तीन बटा एक लिख सकते हैं। अब यहाँ पे माइनस तीन बटा एक को अगर हम दस से गुना कर दें ऊपर और नीचे तो कितना हो जाएगा, दस तिया तीस, यानी माइनस तीस बटा दस गुना एक दस। तो माइनस तीन क्या बन गया, माइनस तीस बटा दस। माइनस तीन क्या बन गया, माइनस तीस बटा दस। और माइनस दो, तो माइनस दो को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस दो बटा एक, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बटा में एक लिखें या ना लिखें। तो माइनस दो बन गया माइनस दो बटा एक। अब माइनस दो बटा एक को भी हम दस से गुना कर देते हैं ऊपर और नीचे, तो हो जाएगा दस दूना बीस, यानी माइनस बीस बटा दस गुना एक दस। तो हम क्यों गुना कर रहे हैं, क्योंकि देखिए माइनस तीन और माइनस दो के बीच में पता नहीं चल रहा है कौन कौन परिमेय संख्याएं हैं, तो हम दस से ऊपर नीचे गुना कर देंगे, क्योंकि हर दोनों का तो बराबर है, एक है यहाँ भी एक है यहाँ भी, तो दस से गुना कर देंगे। तो आप चाहें तो सौ से भी गुना कर सकते हैं ऊपर नीचे, पचास से भी कर सकते हैं, बीस से भी कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। बस ऊपर और नीचे यानी अंश और हर दोनों में गुना होना चाहिए, और इस भिन्न में भी। तो माइनस तीन क्या बन गया, माइनस तीस बटा दस, माइनस तीन बन गया माइनस तीस बटा दस, और माइनस दो बन गया माइनस बीस बटा दस। कैसे बन गया, देखिए इसको अगर हम काट दें तो फिर से माइनस दो आ जाएगा, इसको अगर काट दें तो माइनस तीन फिर से आ जाएगा, ठीक है। अब हम आसानी से इन दोनों के बीच में देखिए यहाँ हर तो बराबर है, तो अंश में बहुत अंतर है। देखिए माइनस तीस से बड़ा कौन है, माइनस उनतीस, माइनस अट्ठाईस, माइनस सत्ताईस, माइनस छब्बीस, माइनस पच्चीस, माइनस चौबीस, माइनस तेईस, माइनस बाईस, माइनस इक्कीस तक जाएगा, क्योंकि यहाँ माइनस बीस है, तो माइनस उनतीस से माइनस इक्कीस तक जा रहा है, इसके बीच में परिमेय संख्या है, तो लिख लेंगे अतः माइनस तीन और माइनस दो के बीच दो दो परिमेय संख्याएं हैं तो माइनस तीन और माइनस दो के बीच दो परिमेय संख्याएं कौन कौन है? तो माइनस तीस से बड़ा कौन है? माइनस उनतीस। माइनस उनतीस से बड़ा है माइनस अट्ठाईस। तो माइनस तीन और माइनस दो के बीच दो परिमेय संख्याएं ज्ञात हो गया है, माइनस उनतीस बटा दस और माइनस अट्ठाईस बटा दस। तो दो ही पूछ रहा था इसलिए दो ही लिखेंगे, ऐसे तो बहुत सारा है। माइनस सत्ताईस बटा दस भी आएगा, माइनस छब्बीस बटा दस भी आएगा, माइनस पच्चीस बटा दस भी आएगा। देखिए इन दोनों में कितना अंतर है, यहाँ पे माइनस तीस है तो यहाँ पे माइनस बीस है। तो इस तरह से प्रश्न उन्नीस हल करेंगे।